हेलो एवरीवन, केम छो बधा? जय श्री कृष्ण અને गुड मॉर्निंग। और मैं आशा रखती हूँ कि आप सभी एकदम मस्त, स्वस्थ और मज़े में होंगे। हम भी एकदम मस्त, स्वस्थ और मज़े में हैं। तो अभी हो रहा है सुबह का टाइम और सबसे पहले सुबह मंदिर की भगवान की पूजा जो है वो मैंने की और उसके बाद मेरे बेटे को स्कूल के लिए रेडी किया और उसको स्कूल के लिए भेज दिया। और अभी यहाँ पे हो रहा है सुबह का टाइम, तो सबसे पहले सुबह का जो रूटीन काम होता है वो मैं यहाँ पे कर रही हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले हॉल में जो ऐसे धूल मिट्टी लगी हुई होती है वो ऐसे फर्नीचर पे से निकाल देती हूँ और अभी यहाँ पे बेड जो है ना वो मैं ठीक कर लेती हूँ। और बेड ठीक करने के बाद पूरे घर में मैंने झाड़ू लगाया और अभी यहाँ पे बर्तन जो है सुबह के वो पड़े हुए हैं। और ये जो मैं प्लास्टिक की जार जो लेके आई हूँ ना वो आज पहले धुल लेती हूँ और उसके बाद इसको सुखाने के लिए रख दूँगी ताकि इसमें कुछ चीज़ें जो भरनी है वो मैं भर दूँगी। तो सबसे पहले ये प्लास्टिक की जार जो है ना वो मैं वॉश करके खिड़की में थोड़ी सी ऐसे धूप आती है तो उधर मैं रख दूँगी।
ये उसको मैंने थोड़ी देर के लिए इसे धूप में रखा है, तो अभी आपको दिखाती हूँ। तो देखो यहाँ पे चने की भाजी, इसको एक हफ्ता हुआ है, लेकिन उसके ऊपर ऐसे उसके पत्ते जो है ना कितने अच्छे से निकल आए हैं। और ये चीज़ मुझे तो बहुत अच्छी लगी क्योंकि मैंने तो पहली बार ही देखा है। तो बहुत अच्छे से ऐसे ग्रो हो रही है और हमें फ्रेश ऐसे चने की भाजी चाहिए तो हम ऐसे लगा सकते हैं। और यहाँ पे इसके रूट्स में दिखाती हूँ आपको, देखो यहाँ पे कितने सारे रूट्स जो है ना लगे हुए हैं। तो इसका पानी जो है ना मैं 2 दिन या 3 दिन में ऐसे बदल देती हूँ। तो कितनी अच्छी हुई है ऐसे चने की भाजी, देखो इसके पत्ते जो है ना वो भी कितने अच्छे से निकल रहे हैं। तो अभी उसको थोड़ी देर के लिए खाना खाने के लिए यानी कि धूप के लिए मैं यहाँ पे इसको रख देती हूँ। और अभी धूप भी मस्त वाली निकल गई है।
पे मुझे दोपहर के खाने के लिए घुटो जो है ना वो बनाना है। तो अभी घुटों की सारी सब्जी जो है ना वो मैंने कट कर दी है। और यहाँ पे देखो ये सब कुछ ऐसे भाजी साफ़ की है ना तो ऐसे पड़ा हुआ है। और आज जो है ना वो मुझे कल हरा वाला लहसुन मिला है, तो घुटों में ये हरा वाला लहसुन डालूंगी। और सब्जी जो है ना सभी मैंने कट करके रख दी है।
यहाँ पे पानी जो है ना वो उबलने के लिए रख दिया है और सब्जी जो कट की है ना उसको मुझे ऐसे धो के इसमें डालना है। और ये घुटों की पूरी रेसिपी मैंने मेरे video में शेयर की है, तो आज इसकी रेसिपी जो है ना वो मैं शेयर नहीं करूँगी।
तो अभी यहाँ पे दोपहर के खाने में आज है घुटो और रोटी। और घुटो ऐसे ही मैं बनाती हूँ और अभी सर्दियों के मौसम में खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। और अभी हो रहा है रात का टाइम, तो अभी रात के खाने में आज मैं पालक और मेथी के मुठिया बोलते हैं वो बना रही हूँ। तो इसकी रेसिपी जो है ना पूरी वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो अभी यहाँ पे मैंने थोड़ी सी मेथी की भाजी ली है और यहाँ पे थोड़ी सी ऐसे पालक जो मैंने कट करके रखी है। तो दोनों भाजी जो है ना मैंने सेम ली है, यानी कि आधे आधे कप जितनी ली है। और अभी ये भाजी में मैं थोड़े से सभी मसाले जो है ना वो मैं डाल दूँगी। तो अभी यहाँ पे मैंने थोड़ा सा नमक डाल दिया और इसमें आधी चम्मच जितनी हल्दी डाल दूँगी और 1 से 2 चम्मच जितनी अदरक मिर्ची की पेस्ट डाल दूँगी। और इसमें थोड़ा सा ऐसे सफ़ेद वाले जो तिल आते हैं वो डाल दिए हैं। और 1 चम्मच जितनी अजवाइन ऐसे हाथों में लेके उसको दोनों हाथों में ऐसे मसल के इसमें मैं डाल दूँगी। और इसके बाद अभी इसमें थोड़ी सी ऐसे मैं यहाँ पे चीनी डाल दूँगी और थोड़ा सा नींबू का रस डाल दूँगी। तो अभी पालक और मेथी की भाजी का muthiyar जो बनाते हैं हम वो भी खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। और उसके बाद यहाँ पे मैंने 1 कप जितना गेहूं का आटा लिया है, 1/4 कप जितना बाजरे का आटा है ये लिया है और 1/4 कप जितना चने का आटा है वो डाल दिया है। और इसके बाद यहाँ पे मैं 4 से 5 चम्मच जितनी सूजी यानी कि रवा डाल दूँगी। और इसके बाद अभी इसमें पानी जो है ना वो नहीं डालना है। तो अभी 1 से 2 चम्मच जितना ऑयल डाल दूँगी। और अभी ये आटे को मैं भाजी के साथ ऐसे मसल मसल के ही मिक्स कर दूँगी। और मिक्स करने में यहाँ पे भाजी जो है ना हमने ज़्यादा ली है ना तो इसमें पानी की ज़रूरत नहीं होगी। तो चाहे ना तो 1 से 2 चम्मच जितना ही पानी जो है वो हम डालेंगे। तो अभी सबसे पहले इसको भाजी को आटे के साथ में ऐसे मसल मसल के ही मिक्स करूँगी। तो यहाँ पे सबसे पहले भाजी को मैं आटे के साथ अच्छे से मसाले के साथ मिक्स कर देती हूँ।
तो अभी भाजी को ऐसे आटे के साथ मिक्स करने में ऐसे अभी थोड़ा सा ही पानी जो है वो मैं डाल रही हूँ। तो यहाँ पे पानी की ज़रूरत नहीं होगी, तो यहाँ पे मैंने 2 से 3 चम्मच जितना ही पानी डाला है। तो अभी ये आटा जो है ना ऐसे मुठिया हम बनाते हैं ना ऐसा हो गया है। तो अभी इसमें से मुठिया शेप में मैं आटा जो है वो ऐसे बना लूँगी। तो मुठिया कोई भी शेप में बना सकते हैं, सिलेंडर शेप में बनाना हो या तो कोई भी शेप जैसे ही आते हैं वैसे बना सकते हैं। तो अभी मैं जो है ना ऐसे मुट्ठी में हम आटा लेके बोलते हैं ना, इसीलिए इसको मुठिया बोलते हैं हम लोग। तो ऐसे सभी आटे में से मैं बना लूँगी। और उसके बाद यहाँ पे सभी मुठिया जो है वो मैंने बना लिए हैं और स्टीमर में इसको 15 से 20 मिनट के लिए ऐसे स्टीम होने के लिए रख दूँगी। तो ये पालक और मेथी के मुठिया जो है ना वो गर्मा गर्म चाय के साथ भी खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो अभी यहाँ इसको मैंने स्टीम होने के लिए रख दिया है। तो अभी यहाँ पे 15-20 मिनट के बाद मुठिया जो है वो अच्छे से स्टीम हो चुके हैं। तो अभी मुठिया को जो है ना वो मैं ऐसे थोड़े हल्के से ठंडे होने दूंगी। तो ठंडे होते हैं ना तो वो अच्छे से कट हो पाएंगे। तो अभी मुठिया जो है ना हल्के से ठंडे हो गए हैं। तो अब इसको मैं ऐसे कट कर लेती हूँ और कट करने के बाद इसको ऐसे मैं एक तड़का लगा देती हूँ। तो अभी यहाँ पे सभी मुठिया जो है वो मैंने कट कर लिए हैं। और इसके बाद अभी यहाँ पे कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा ऑयल ले लिया है। ऑयल में थोड़ा सा ऐसे सरसों के दाने और थोड़े से सफ़ेद तिल डाल दिए हैं मैंने। और उसके बाद अभी जो मुठिया मैंने कट करके रखा है वो मुठिया इसमें मैं डाल दूँगी और मीडियम गैस की आंच पे अभी इसको ऐसे इसके कढ़ाई में इसको चलाती रहूँगी। तो ये तड़का लगाने से भी मुठिया जो है ना खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। तो अभी यहाँ पे टेस्टी वाला मुठिया जो है वो रेडी हो चुका है और हम हमारे खाने में आज रात के खाने में यही बनाया है मैंने, मुठिया और चाय। तो अभी यहाँ पे पालक और मेथी का मुठिया जो है वो रेडी हो चुका है। और यहाँ पे मैं कर रही हूँ आज के व्लॉग का एंड। आज का व्लॉग अगर आपको थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए।